Hello everyone, welcome to H V S studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे स्टेट गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड। तो दो हज़ार इक्कीस में जो भी इंपॉर्टेंट स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स लॉन्च करी गई हैं, आज हम उनको इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हमने टॉप सैंतीस क्वेश्चन लिए हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who recently launched the Amrit grand challenge programme titled Jan Care. तो अमृत ग्रैंड चैलेंज प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है जिसका टाइटल रहेगा जन केयर? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर जितेंद्र सिंह। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो हैं इनके द्वारा लॉन्च किया गया है जन केयर प्रोग्राम को, जो कि एक अमृत ग्रैंड चैलेंज प्रोग्राम रहेगा। अब ये जो है जितेंद्र सिंह जो है ये कौन रहेंगे? तो ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट रहेंगे, इंडिपेंडेंट चार्ज रहेगा इन पे ministry of science and technology का और रहेगा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये मिनिस्टर रहेंगे। आपको मिनिस्ट्रीज भी जरूर याद रखनी है, इसकी सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who recently launched Nidhi two point O scheme? Nidhi two point O scheme किसके द्वारा लॉन्च करी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा ओम बिरला। ओम बिरला के द्वारा लॉन्च करा गया है निधि टू पॉइंट ओ स्कीम को। अगर ओम बिरला की बात करी जाए तो ओम बिरला किसको रिप्रेजेंट करते हैं? तो लोकसभा के स्पीकर रहेंगे करंट टाइम में ओम बिरला, जिनके द्वारा निधि टू पॉइंट ओ स्कीम को लॉन्च किया गया है। Where did P M Modi launch the P M Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission recently? तो प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission जो है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था। तो ये इन्होंने कौन सी जगह पे लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वाराणसी। वाराणसी जो है वहां का आपको ध्यान रखना है, वाराणसी जो है उत्तर प्रदेश में आता है और यहाँ पे प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्च करा गया है इस मिशन को। और प्रधानमंत्री मोदी ने अभी हाल ही में कुछ टाइम पहले ही इनॉग्रेशन किया है काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का, जो कि रहेगा वाराणसी में। Which state has launched the Dhanvantari generic medical store scheme to provide medicines at, at a low price? तो Dhanvantari generic medical store scheme होती है जिसमें कि जो मेडिसिन होती है वो काफ़ी कम रेट में एक नॉमिनल प्राइस पे आपको प्रोवाइड कराई जाती है और इस स्टोर से कोई भी व्यक्ति मेडिसिन जो है वो बाय कर सकता है, उसको जो रेट होगा वो काफ़ी कम रेट में प्रोवाइड कराई जाती है। तो ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया है Dhanvantari generic medical store scheme को।
Which state government has launched the chief minister's ration Aapke Dwar scheme? तो राशन आपके द्वार स्कीम कौन सी गवर्नमेंट रहेगी, स्टेट गवर्नमेंट रहेगी जिनके द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें क्या होगा, जो राशन कार्ड्स होते हैं वो आपको आपके घर पे आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो ये जो है ये एक स्कीम रहेगी कौन सी स्टेट की, तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा इस स्कीम को लागू किया गया है, लॉन्च किया गया है। Which state government launched the union campaign Prashasan Gaon के संग? तो प्रशासन गांव के संग कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ये एक यूनियन कैंपेन रहेगी, यूनियन यूनियन मिनिस्ट्री के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था और ये स्टेट गवर्नमेंट जो है राजस्थान ये भी इसमें सपोर्ट कर रही है, जिसका नाम रहेगा प्रशासन गांव के संग। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं, STATIC GK TOPICWISE एक ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है जिसमें आपको टॉपिक्स दिए गए हैं। ये सब टॉपिक्स रहेंगे, चौदह से पंद्रह टॉपिक्स रहेंगे जो कि हमने कवर किए हैं और ये टॉपिक्स ऐसे रहेंगे जो कि हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये ई बुक सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको बाई करने के लिए तो इसका लिंक जो रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप इसको ज़रूर बाई करें। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखें, हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में मदद मिलेगी, आपको काफ़ी अच्छी ये ई बुक लगेगी। अगर कुछ डाउनलोडिंग में इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है जो कि आपको नीचे प्रोवाइड कराई गई है, आप इस पर डायरेक्टली हमको मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which state government recently launched the Go Green scheme? तो गो ग्रीन स्कीम कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च करी, तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है गो ग्रीन स्कीम को। Which ministry recently launched the Indian Export Initiative and India Export Portal? तो इंडिया एक्सपोर्ट इनिशिएटिव और इंडिया एक्सपोर्ट पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया, कौन सी मिनिस्ट्री रहेगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा M S M E ministry. M S M E ministry के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। अब एम एस एम ई जो होती है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, तो ये जो मिनिस्ट्री रहेगी ये इसको करंट टाइम में होल्ड कौन कर रहा है, कौन मिनिस्टर है, एम एस एम ई मिनिस्टर कौन है, तो ये आपको जरूर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। रेलवे मिनिस्टर कौन है ये भी आपको कमेंट में बताना है, एम एस एम ई मिनिस्टर बताने हैं और एजुकेशन मिनिस्टर बताने हैं और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट, ये चारों मिनिस्टर्स कौन, ये चारों मिनिस्ट्री कौन कौन होल्ड करता है करंट टाइम में, ये आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। हमारे चैनल पे हम काफी बार डिस्कस कर चुके हैं। Recently which state government announced the Mera Kaam Mera Maan scheme for unemployed youth? तो अनएम्प्लॉयड यूथ जो है, जो यूथ है इंडिया का, जिनके पास कोई जॉब नहीं है, उनके लिए कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने लॉन्च किया है मेरा काम मेरा मान, तो हमारा आंसर हो जाएगा पंजाब। पंजाब स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मेरा काम मेरा मान स्कीम को अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए।
Who recently unveiled the public sector bank reform agenda, जिसका नाम रहेगा ईज फोर पॉइंट ए, इंपॉर्टेंट रहेगा, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा निर्मला सीतारमन। हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, इनके द्वारा लॉन्च किया गया है public sector bank reform agenda, तो ये आपको ध्यान रखना है। Who recently launched the follow payment distancing campaign? तो फॉलो पेमेंट डिस्टेंसिंग कैंपेन किसके द्वारा लॉन्च करी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा रुपए। तो रुपए कार्ड जो होते हैं, रुपए जो है उसके द्वारा लॉन्च किया गया है इस स्कीम को, कैंपेन को। Finance minister Nirmala Sitharaman inaugurated the my pad my right project in which state? तो फाइनेंस मिनिस्टर रहेंगी इंडिया की निर्मला सीतारमन, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है माई पैड my right को। तो ये एक प्रोजेक्ट रहेगा, कौन सी स्टेट में इन्होंने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। त्रिपुरा स्टेट में लॉन्च किया गया है my pad my right project को। Who recently inaugurated the Ayush Aapke Dwar campaign? Ayush Aapke Dwar campaign किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सर्बानंद सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा लॉन्च किया गया है आयुष आपके द्वार कैंपेन को। Which state government has recently launched the Mission Vatsalya initiative for women? तो महिलाओं के लिए जितनी भी स्कीम लॉन्च करी जाती है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च करी जा रही हो, चाहे वो मिनिस्टर्स के द्वारा लॉन्च करी जा रही हो, चाहे वो यूनियन के द्वारा लॉन्च की जा रही हो, वो सभी इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो मिशन वात्सल्य जो है ये एक इनिशिएटिव है महिलाओं के लिए, किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मिशन वात्सल्य को। Who recently inaugurated the Saath initiative for women? तो ये भी महिलाओं के लिए ही रहेगा। तो सात इनिशिएटिव महिलाओं के लिए किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा जो हैं ये लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं कौन सी यूनियन टेरिटरी के, तो ये भी आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। Recently which state launched an initiative called medicine from sky? Medicine from sky जो है एक इनिशिएटिव रहेगा, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है medicine from sky. Which company has recently announced the launch of A I for all initiative? तो A I for all initiative जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंटेल। इंटेल कंपनी ने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। हम इन क्वेश्चंस की ज़्यादा डिटेल में चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि जो हमारी करंट अफेयर की वीडियोस हैं उसमें हम हर एक स्कीम को डिटेल में डिस्कस पहले ही कर चुके हैं। यहाँ पे सिर्फ आपको स्कीम्स रहेंगी, सारी स्कीम्स एक जगह प्रोवाइड कराई गई हैं जिससे कि आपको तैयारी करने में मदद मिल सके। बाकी इनकी अगर आपको डिटेल देखनी है तो आप करंट अफेयर अगर रेगुलर बेसिस पे देखते आ रहे हैं तो आपको सब पता होगा, या फिर आप करंट अफेयर की वीडियोज चैनल पे देख सकते हैं।
P M Modi launch Ujjwala Yojana two point O in which state? तो उज्ज्वला योजना टू पॉइंट ओ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च करी गई है कौन सी स्टेट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश स्टेट में लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री के प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा उज्ज्वला योजना टू पॉइंट ओ को। Which state government has recently launched Krishi Karuna project? तो कृषि करना प्रोजेक्ट जो है ये किसने स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है कृषि करना प्रोजेक्ट को। By when was the Samagra Shiksha Yojana extended recently? तो समग्र शिक्षा योजना जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। दो हज़ार बाईस में ये खत्म होनी थी, उसके बाद इसको दोबारा एक्सटेंड किया गया है कितने सालों के लिए, कब तक के लिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा दो हज़ार पच्चीस छब्बीस। तो दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के लिए समग्र शिक्षा योजना को एक्सटेंड कर दिया गया है। Which state police has recently launched the pink protection project? काफी चर्चा रहा था पीछे ये जो स्कीम लॉन्च करी गई थी और पीछे एग्जाम्स में भी काफी पूछी गई थी। तो ये कौन सी स्टेट पुलिस के द्वारा लॉन्च करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट पुलिस ने लॉन्च किया था पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट को। Recently Sahajeevan project for Divyangs has been launched in which state? तो सहजीवन प्रोजेक्ट जो है, जो कि दिव्यांग होते हैं, जो कि फिजिकली चैलेंज लोग होते हैं, उनके लिए लॉन्च करी गई है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट गवर्नमेंट ने ही लॉन्च किया है सहजीवन प्रोजेक्ट को। Which state government has recently launched the door to door drug scheme? Door to door drug scheme जो है ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट ने door to door drug scheme को लॉन्च किया है। इसमें ड्रग क्या है? तो मेडिसिन ड्रग की बात हुई है यहाँ पे, जो मेडिसिन ड्रग होता है उसकी बात करी गई है, उसको पहुंचाने का, घर तक पहुंचाने का एक स्कीम लॉन्च करी है राजस्थान इसकी राजस्थान स्टेट ने। Recently Haldibari Chilahati railway link service has been launched between India and which country? तो Haldibari Chilahati railway link service जो है ये कौन सी कंट्री के साथ मिलके इंडिया ने लॉन्च करी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। तो बांग्लादेश और इंडिया के बीच में लॉन्च किया गया है Haldibari Chilahati railway link service को। तो ये एक इंटरनेशनल स्कीम हो जाएगी, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, एग्जाम में जरूर पूछी जाएगी, तो आप जरूर ध्यान रखें, एग्जाम में जरूर आएगी। Who recently launched the Delhi at the rate twenty forty seven campaign? तो Delhi at the rate two thousand forty seven campaign को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो दिल्ली आ गया यहाँ पे, तो ऑब्वियस सी बात है कि दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनके द्वारा ही लॉन्च किया गया होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल के द्वारा लॉन्च किया गया है।
Which bank has recently launched the shopkeeper overdraft scheme? Shopkeeper overdraft scheme किसने लॉन्च किया, कौन सा बैंक ने लॉन्च किया? तो हमारा आंसर हो जाएगा H D F C bank. H D F C bank ने लॉन्च किया है शॉपकीपर ओवरड्राफ्ट स्कीम को। Which state government has recently launched Har Hit Store scheme to eliminate unemployment? तो हर हिट स्टोर स्कीम को लॉन्च किया गया है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है हर हिट स्टोर स्कीम को। India's first hydrogen fuel cell will be launched in which of the following state? तो इंडिया का, भारत का पहला हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो है ये लॉन्च किया गया है, इनॉग्रेट किया गया है कौन सी स्टेट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा स्टेट में लॉन्च किया गया है, खोला गया है फर्स्ट हाइड्रोजन फ्यूल सेल को। Which state government has recently launched a nutrition programme? तो न्यूट्रिशन की कमी से जो बच्चे जूझ रहे हैं या फिर जो माताएं हैं, जो महिलाएं हैं वो जूझ रही हैं, तो उनके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है न्यूट्रिशन प्रोग्राम को। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है न्यूट्रिशन प्रोग्राम को। Which state government has recently launched a health scheme called Makkalai Thedi Maruthuvam? तो मकलाई थेड़ी मरुथुवम जो है ये एक हेल्थ स्कीम रहेगी, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा एक हेल्थ स्कीम को लॉन्च किया गया है जिसका नाम ये रहेगा। तो ये आप जरूर ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट रहेगी, एग्जाम में पूछी जा सकती है। Which state government has recently launched out of pocket treatment scheme? तो out of pocket treatment scheme किसने लॉन्च करी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेघालय। मेघालय स्टेट ने लॉन्च किया है out of pocket treatment scheme को। Which state government has recently launched F I R registration service? F I R registration service को किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट ने लॉन्च किया है F I R registration scheme को, जिसमें कि जो एफ I R होती है उसको ऑनलाइन रजिस्टर किया जा सकेगा। Which company has recently launched door to door delivery of diesel called fuel cart? तो फ्यूल कार्ट मतलब जो गाड़ियां होती हैं उसमें जो फ्यूल डलता है, डीजल डलता है, उसकी डिलीवरी के लिए एक कंपनी रहेगी जिसने स्टार्ट किया है, लॉन्च किया है, जिसका नाम रहेगा फ्यूल कार्ट। तो कौन सी कंपनी ने फ्यूल कार्ट को लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बी पी सी एल। तो बी पी सी एल जो है भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इनके द्वारा लॉन्च किया गया है फ्यूल कार्ट को। Who recently launched the National Hydrogen Mission? National Hydrogen Mission जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया है नेशनल हाइड्रोजन मिशन को।
Who recently flagged off Operation Blue Freedom? Operation Blue Freedom किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने लॉन्च किया है ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम को। Which state government has recently launched the Rashtriya Swasthya Sevak Abhiyan? Rashtriya Swasthya Sevak Abhiyan किसने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश स्टेट ने लॉन्च किया है राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवक अभियान को। Which state government has recently decided to set up anti terrorism squad, जिसको कि ए टी एस भी बोला जाता है, ट्रेनिंग सेंटर। तो ए टी एस का ट्रेनिंग सेंटर खोलने का एक अनाउंसमेंट किया गया है, डिसीजन लिया गया है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश स्टेट में एक ट्रेनिंग सेंटर खोला जाएगा ए टी एस का, एंटी टेररिज्म स्क्वाड का। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जितनी भी ई बुक रहेंगी हमारे द्वारा तीन ई बुक प्रोवाइड कराई जा रही हैं। STATIC GK की ई बुक सिक्सटी नाइन रुपीज़ में, टू थाउजेंड क्वेश्चंस की ई बुक नाइन्टी नाइन रुपीज़ में और करंट अफेयर की ई बुक ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में। तीनों को आप बाय कर लें, तीनों ही आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। धन्यवाद दोस्तों।